भगवे का नाम इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। भगवा तो आप सब ओढ़े, भगवा तो हिंदुस्तान की शान है, लेकिन आप जब भगवा ओढ़े तो उसको रंग बेशरम ना कहें ना, तकलीफ तो फिर होगी ना भाई। हिंदुस्तान इस केसरिया में रंगा हुआ है। जब सुबह की पहली किरण निकलती है तो पूरा हिंदुस्तान केसरिया हो जाता है, पूरी दुनिया केसरिया हो जाती है। उस रंग से तकलीफ नहीं है, कोई पहने कैसा भी पहने, उस रंग से तकलीफ नहीं, उसको बेशर्म रंग कहना ये तकलीफ का बाइस है।
हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? मेरा नाम Mohit Mathur, journey to akhand bharat YouTube channel में आप सबका स्वागत है। तो भाई आज जो वीडियो हम लेकर आए हैं वो ये कि शाहरुख खान के Pathan movie पे जो बॉयकॉट चल रहा है उस पर एक असली Pathan ने शाहरुख खान की मूवी पर भगवा रंग पर क्या कहा है, चलिए देखते हैं बिना किसी देरी के। और अगर आप चैनल पहली बार आए चैनल को subscribe करना, बेल आइकन क्लिक करना ना भूलें।
सुनील शेट्टी, उन्होंने घुटनों पर आकर योगी आदित्यनाथ जी के सामने एक इल्तिजा पेश की। बात पूरी नहीं हुई है ये कहने से कि आप इस बाइकॉट को हटा दीजिए। दरअसल आपने जो किया है, आप जो गुज़िश्ता सालों से करते आ रहे हैं बॉलीवुड के साथ और बॉलीवुड इस मतलब फिल्मी दुनिया के नाम पर आप जो रंगरेलियां और जो खुराफातें आप मचाते आ रहे थे, वो हीरोइन जब टुकड़े टुकड़े गैंग के समर्थन में हिंदुस्तान के हिंदुस्तानी राष्ट्रभक्त लोगों के सीनों पर चढ़कर एक ऐसा गैंग का साथ देती है जो भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह के नारे लगाते थे, ऐसे लोगों का जब ये लोग साथ दे रहे थे उस वक्त इनको हिंदुस्तान की राष्ट्रभक्ति का अंदाजा असल में नहीं था। आज आप इल्तिजा जो योगी आदित्यनाथ से कर रहे हैं, मैं मान्यवर सुनील शेट्टी जी का कोई फैन नहीं हूं, ना मुझे उनसे कोई ज़ाती उनसियत है, लेकिन मैं फिर भी उनको एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि जब राष्ट्रद्रोही नारे लग रहे थे और आपकी हीरोइन ऐसे लोगों का समर्थन, उनका हौसला अफजाई करने के लिए उनके बीच में पहुंच रही थी, तब आपने उनके कदम रोके क्यों नहीं? आपको अंदाजा नहीं था कि देश की एक बड़ी आबादी जो मुल्क से इस दर्जे प्यार करती है कि अगर इस मिट्टी को किसी ने एक जर्रा बराबर भी गाली दी तो उनकी भावनाएं आहत हो जाएंगी। ये देश में परंपरा चल निकली है, जो राष्ट्र के खिलाफ काम करेगा, राष्ट्र की अखंडता को तोड़ेगा, उसको ये चीज़ें फेस करनी पड़ेंगी। उसको एक राष्ट्रवादी हर चौराहे पे मिलेगा और उसको उसे फेस करना पड़ेगा। देश राष्ट्रवादी फिल्में बनाते, आप राष्ट्र को सर्वोपरि मानते, आप राष्ट्र की एकता, अखंडता, akhand bharat के लिए आप जो है फिल्में बनाते, आपका समर्थन होता और किया है। इस देश के अंदर जिन लोगों ने देश की मोहब्बत में आकर कुर्बानियाँ दी हैं या इस तरह की नावलें लिखी हैं, ऐसी किताबें लिखी हैं जो राष्ट्र राष्ट्र अखंडता को एक करती हों और उसको उजागर करती हों, ऐसे लोगों को लोगों ने पलक पे बिठाया। इस चीज़ को बॉलीवुड ने कभी नहीं समझा। आज जब हिंदुस्तान का हिंदू, हिंदुस्तान का राष्ट्रवादी इंसान जाग गया है और इनकी असलियतों को पहचान गया है कि ये ड्रग माफिया, ये ड्रग के तस्कर, हमारे बच्चों की नसों में जहर उतारने वाले ये लोग, और जि, जिनका हिंदुस्तान नहीं बल्कि हिंदुस्तान से बाहर भी अच्छा खासा व्यापार भी है और काम भी है, और जब ये वहाँ से झूम झूम के ये लोग नशों के अंदर आके इन्होंने हिंदुस्तान के नौजवानों की रगों में जहर को उतारा है, और आज जब हिंदुस्तान का नौजवान इस बात को समझ गया तो अब इनकी आंखें खुल रही हैं। लेकिन आंखें खुलने का आप मंजर देखिए, ये ये नहीं कर रहे हैं कि अभी भी रा, राह रास्त पे ये लोग आ जाएं, अभी भी ये एक हथकंडे।